हेलो दोस्तों, प्लस पॉइंट के यूट्यूब के वीडियोस में आपका स्वागत है। दोस्तों मेरा नाम है Niket Shah. दोस्तों आज के इस लेक्चर में हम लोग सीखने वाले हैं मेजर दो माइक्रो कंट्रोलर के बीच में डिफरेंस, यानी कि आर्डिनो और NodeMCU, ये दोनों के बीच में डिफरेंस के बारे में आज हम लोग एकदम डिटेल में सीखने वाले हैं। तो ये दोनों ही चीज़ जो है, ये दोनों ही माइक्रो कंट्रोलर जो है आजकल की इंडस्ट्री यानी कि internet of things, robotics, automation, ये दोनों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ये दोनों ही माइक्रो कंट्रोलर। लेकिन इन दोनों के बीच में आपको कंफ्यूजन होगा, सर हमको हमारे प्रोजेक्ट के लिए इन दोनों में से कौन सा सही रहेगा। ये नॉर्मल कंफ्यूजन हमेशा रहने वाला है, करेक्ट। तो आज का इस वीडियो में मैं ये कंफ्यूजन आपका दूर कर दूंगा, ये दोनों के बीच में डिफरेंस बता के, ठीक है। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले जानते हैं इन दोनों के बीच में यूज होने वाला उनका माइक्रो कंट्रोलर, ठीक है। तो सबसे पहले NodeMCU की अगर मैं बात करूं तो ESP8266 ये वाला जो माइक्रो कंट्रोलर है जिसका प्रयोग किया जाता है इसको ऑपरेट करने के लिए, और Arduino जो है वो एटमेल कंपनी का, इसी वजह से उसमें एटमेगा थ्री टू एट पी ये वाला माइक्रो कंट्रोलर का प्रयोग होता है। ये दोनों ही माइक्रो कंट्रोलर पे चलने वाले हमारे आईओटी डिवाइसेस है, ठीक है। अभी ऑपरेटिंग वोल्टेज की बात करूँ, ये दोनों को चलने के लिए जो ताकत चाहिए या वोल्टेज चाहिए, तो जनरली हमारा जो Arduino है उसको 5 वोल्ट चाहिए रहता है और NodeMCU का लगभग 3.3 वोल्ट की जरूरत पड़ती है खुद को चालू करने के लिए, ठीक है। तो ये दोनों के बीच में एक मेजर डिफरेंस है। सबसे पहला तो आपको समझ लेना है कि यहाँ पे 5 वोल्ट की जरूरत है, करेक्ट। इसके बाद अगर मैं करंट कंजम्पशन की बात करूँ तो ये जो है वो 15 माइक्रो एम्पियर से लेकर 400 मिली एम्पियर तक का जो है लोड करंट कंजम्पशन लेता है, यानी कि बहुत ही कम, ना के बराबर करंट ले रहा है, ठीक है। और उससे कंपैरिजन में अगर मैं Arduino की बात करूँ तो 45 मिली एम्पियर से लेकर 80 मिली एम्प्स का करंट लेने की आ, वो करंट ले सकता है, ठीक है। अगर यहाँ पे मैं 400 मिली एम्प्स की बात करूँ तो फुल लोड पे, ठीक है। और ये जो है 45 से लेकर 800 मिली एम्प की मैं बात कर रहा हूँ, वो नॉर्मल लोड की बात कर रहा हूँ, ठीक है। नॉर्मल उतना ही लेता है। इस तरीके से मैंने यहाँ पे कंपैरिजन दिखा हुआ है करंट कंजम्पशन का। इसके बाद अगर मैं बात करूँ कि current consumption on deep sleep, deep sleep का मतलब अगर आप इस्तेमाल नहीं कर रहे, खाली उसको चालू रखा है आपने, तो कितना करंट कंजम्पशन लेगा, तो 0.5 माइक्रो एम्पियर का यहाँ पे करंट लेता है, यानी कि ना से ना के बराबर, ठीक है। मतलब हम लोग रेटिंग उसका माप ही नहीं सकते, इतना छोटा, इतना कम माइक्रो एम्पियर पे ये करंट पे ये काम कर लेता है। जबकि Arduino को चलने के लिए कम से कम 35 मिली एम्प्स नॉर्मल मोड पे भी चाहिए, ठीक है, डीप स्लीप के मोड के अंदर। तो ये एक मेजर डिफरेंस है दोनों के बीच में। इसके अलावा digital input output digital input output का मतलब ये होता है कि कोई भी चीज़ों को ऑपरेट करने के लिए हम लोग माइक्रो कंट्रोलर का प्रयोग करते हैं, जैसे सेंसर लगा दिया, मोटर्स लगा दिया, बल्ब लगा दिया, उसको चालू और बंद करना है तो हम लोग डिजिटल पिन के जरिए करते हैं, ठीक है।
तो यहाँ पे NodeMCU जो है उसके अंदर लगभग आठ डिजिटल पिन है और आर्डिनो के अंदर लगभग चौदह डिजिटल पिन। यहाँ पे हमें ज़्यादा एक्स्ट्रा पिन मिलती है, टोटल चौदह डिजिटल पिन्स हमें मिलती है आर्डिनो के केस में, जबकि NodeMCU में आठ डिजिटल पिन से ही आपको काम चलाना पड़ता है। इसी प्रकार से पीडब्ल्यूएम पिन, पीडब्ल्यूएम का मतलब होता है कि स्लो फास्ट, स्लो फास्ट जब भी कुछ चीज़ों को करना पड़ता है, जैसे कि मान लो एक बल्ब है, मुझे डीम करना है, डार्क करना है, तो उसको पीडब्ल्यूएम सिग्नल के जरिए करना है। एक या मोटर है उसको स्पीड स्लो करना है, फास्ट करना है, वो पीडब्ल्यूएम सिग्नल के जरिए होता है। तो आर्डिनो के केस में आप देख सकते हैं यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः, ये जो आपको उल्टा एस जैसे निशान दिखाई दे रहा है, ये छः पिन ही आपकी पीडब्ल्यूएम पिन है। जबकि मैं NodeMCU की बात करूँ, इसकी सभी के सभी पिन्स पीडब्ल्यूएम को सपोर्ट कर लेती है, यानी कि जितनी भी पिन्स है सभी की सभी पीडब्ल्यूएम है। जबकि आर्डिनो के केस में खाली छः पिन जो है वो डिजिटल इनपुट आउटपुट वाली पीडब्ल्यूएम मैनेजमेंट वाली पिन है। ओके, इसके बाद एनालॉग पिन्स की बात करूँ तो यहाँ पे केवल एक ही एनालॉग पिन है ए जीरो के नाम से, आप देख सकते हैं NodeMCU के अंदर, जबकि आर्डिनो के अंदर आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि हमें छः एनालॉग पिन्स की ताकत मिलती है यहाँ पे, ठीक है। एनालॉग इनपुट्स जो है जहाँ पे एनालॉग कंपोनेंट्स आपको इस्तेमाल करने हैं, जैसे कि बटन हो गया या पोटेंशियोमीटर है, इस टाइप की अगर कोई चीज़ लगानी तो हम लोग जनरली एनालॉग पिन का प्रयोग करते हैं। डिजिटल यानी जीरो वन जीरो वन, एनालॉग यानी नॉर्मल चालू या बंद, इस तरीके से आप उसको समझ सकते हैं। तो यहाँ पे एक ही है और जबकि यहाँ पे आर्डिनो के केस में हमें छः मिलता है, ये एक हमारे लिए बेनिफिट है। फिर S P I, I two, I to C, I to S और यू आठ, ये सब प्रोटोकॉल्स है। प्रोटोकॉल अभी मैं आपको एक सरल भाषा में बनाऊँ तो एक माइक्रो कंट्रोल से दूसरे माइक्रो कंट्रोल के साथ में बातचीत करना, या आ, एक में से डेटा, डेटा दूसरे डिवाइसेस में ट्रांसफर करना, या मान लो कि एक बड़ी एलसीडी जिसमें 16 पिन है उसको दो पिन में कन्वर्ट करें, तो ऐसे अलग-अलग प्रोटोकॉल्स रहता है। तो यहाँ पे हमें दो-दो प्रोटोकॉल्स मिलते हैं और केवल आई टू सी का एक प्रोटोकॉल मिलता है, जबकि आर्डिनो के केस में सभी के सभी एक-एक प्रोटोकॉल हमें दिए जाते हैं। तो यहाँ पे आप कंपैरिजन देख सकते हैं अलग-अलग प्रोटोकॉल के मामले में। अगर मैं डीसी करंट पर आईओ पिन की बात करूँ, यानी कि जितने भी आईओ पिन्स है उस पर अगर मैं डीसी सप्लाई कितना मिलेगा, तो मैक्सिमम जो है वो 12 मिली एम्प्स का मिल सकता है NodeMCU के केस में, जबकि आर्डिनो के केस में लगभग हमें 40 मिली एम्पेयर का जो है सप्लाई मिलता है। तो यहाँ पे हमें मतलब जो बड़े-बड़े सेंसर्स वगैरह रहते हैं जो हैवी करंट लोड लेते हैं, तो वहाँ पे आर्डिनो उस केस में ज़्यादा बेहतर साबित होता है। फ्लैश मेमोरी की बात करूँ, फ्लैश मेमोरी यानी जिसको हम लोग रैम के नाम से भी पहचान सकते हैं, एक प्रकार की रैम है ये। तो इसमें लगभग फोर एम बी का है, तो इसकी जो जाहिर सी बात है कि इससे जो स्पीड है वो काफ़ी बढ़िया रहेगी NodeMCU की, जबकि इसमें केवल थर्टी टू के बी का जो कि फ्लैश मेमोरी अवेलेबल है आर्डिनो के केस में। ओके, इसके बाद आगे बढ़ूँ तो उससे पहले मैं बता दूं कि हम लोग ने कई सारे online courses भी चालू कर दिए हैं, जिसमें Raspberry Pi, NodeMCU, Arduino, IoT, embedded system, computer hardware, laptop repairing, mobile repairing जैसे कई सारे अनगिनत कोर्सेज चालू कर दिए। ये सब कोर्सेज करने के लिए केवल मोबाइल में एक ऐप डाउनलोड करना है, PlusPointTraining, Google Play Store से आपको मिल जाएगा। यदि आप लैपटॉप या कंप्यूटर सीखना चाहते हो तो W W W dot PlusPointOnline dot com ये वेबसाइट में विजिट करके आप आसानी से online courses सीख सकते हो। अधिक जानकारी के लिए जो व्हाट्सअप नंबर दिया है इस पर केवल मुझे हाई का मैसेज डाल दीजिए तो मैं पूरी जानकारी आपको व्हाट्सअप के माध्यम से भिजवा दूंगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं ई प्रोम के बारे में। ई प्रोम यानी जिसको हम लोग परमानेंट स्टोरेज मेमोरी बोलते हैं, तो यहाँ पे हमें जो मिलता है वो 512 बाइट्स का मिलता है, जबकि यहाँ पे आर्डिनो के केस में हमें 1024 बाइट्स का हमें ई प्रोम जो है मिलता है। बेसिकली ई प्रोम जिसको हम लोग एक प्रकार से हार्ड डिस्क समझ सकते हैं, ओके, फ्लैश यानी टेम्पररी, क्लियर है। इसके बाद क्लॉक स्पीड की अगर मैं बात करूं तो क्लॉक स्पीड लगभग इसकी जो है वो 52 मेगाहर्ट्ज है, जबकि आर्डिनो जो है वो 16 मेगाहर्ट्ज, यानी कि NodeMCU की जो स्पीड है वो काफ़ी हद तक ज़्यादा है as compare to Arduino, okay. इसकी हाइट और विड्थ की बात करूं, यानी कि लेंथ, ये पौड़ाई और लंबाई की बात करूं तो लगभग ये 48 बाय 26 है, जबकि 69 बाय 53 यानी कि बहुत ही बड़ा है as compare to NodeMCU, ठीक है। हालांकि ये भी छोटा ही है, इतना ज़्यादा बड़ा नहीं है, आपके मोबाइल फ़ोन से या क्रेडिट कार्ड साइज आप बोल सकते हैं उतना है, और ये उसके आधे आधा साइज है। आप इतना समझ लेते कि बहुत ही छोटा है, यानी कि बहुत ही कॉम्पैक्ट चीज़ों में ये आराम से बैठ जाता है। इसका वाईफाई की बात करूं तो इसके अंदर इनबिल्ट वाईफाई का मॉड्यूल आपको नजर आ रहा है NodeMCU के अंदर, जबकि आर्डिनो के अंदर अगर आपको वाईफाई इस्तेमाल करना है तो आपको अलग से शील्ड लेना पड़ेगा। ओके, सो यहाँ पे एक मेजर डिफरेंस जो है हमें सामने आता है, क्योंकि आईओटी एक ऐसी चीज़ है कि जो इंटरनेट से चलने वाली है या वाईफाई से चलने वाली है, करेक्ट। तो जाहिर सी बात है कि हमें वैसा ही कोई डिवाइस चाहिए जो जिसमें वाईफाई इनबिल्ट हो, तो उस समय NodeMCU जो है ज़्यादा बेहतर माना जाता है। पावर जैक की बात करूँ तो इसके अंदर आप देख सकते हैं कि पावर जैक अलग से दिया हुआ है, जहाँ पे एडेप्टर लगा गया पावर जैक, जो कि 7 से 12 वोल्ट का आप लगा सकते हो, जबकि इसमें कोई पावर जैक नहीं दिया गया है। यहाँ पे खाली यूएसबी वाला कनेक्शन है, जो आपके जो एक्सटर्नल चार्जर वगैरह रहता है उससे आप उसको पावर सप्लाई दे सकते हो, ठीक है। इसके बाद अगर मैं दोनों के बीच में अगर एप्लीकेशंस की बात करूँ, कहाँ कहाँ पे इस्तेमाल होता है, तो आर्डिनो की पहले बात करते हो तो छोटे मोटे इंडस्ट्रियल या इलेक्ट्रॉनिक के प्रोजेक्ट के लिए ज़्यादातर हम लोग प्रयोग करते हैं। अभी खास करके जो कॉलेजेस वगैरह में इलेक्ट्रॉनिक के छोटे छोटे प्रोजेक्ट बनाए, D Y D I Y projects बनाने हैं, तो वहाँ पे आर्डिनो का प्रयोग सबसे ज़्यादा होता है बिगनर लेवल पे, यानी कि जो अभी स्टार्ट कर रहा है इलेक्ट्रॉनिक का प्रोजेक्ट डेवलपमेंट का या रोबोटिक्स को, उसके लिए आर्डिनो काफ़ी हद तक बढ़िया ऑप्शन है।
साथ ही साथ उसमें मल्टीपल आईओ पिन्स होने की वजह से उसमें काफ़ी सारे projects को और डिटेल में हम लोग जा सकते हैं as compare to NodeMCU. NodeMCU में भी आठ जो है डिजिटल पिन्स है तो वो भी बहुत ही बढ़िया है, लेकिन ये एक बहुत ही प्रोटोटाइप डिवाइस है आईओटी डिवाइसेस के लिए। यानी कि अगर आईओटी रिलेटेड कोई project आपको बनाना है आपका खुद का, तो मैं सजेस्ट करूँगा कि NodeMCU लो, और रोबोटिक्स या छोटे मोटे इलेक्ट्रॉनिक के project बनाए तो आर्डिनो आपके लिए बेस्ट है। तो लेकिन आगे का अगर मैं ज़माने की बात करूँ तो आईओटी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है, तो NodeMCU पे ही ज़्यादा फोकस रखेंगे तो ज़्यादा बेहतर है। ओके, लो power consumption है एज कंपेयर टू आर्डिनो। आपने देखा, मैंने अभी कंपैरिजन दिखाया, तो बहुत ही कम पावर लेता है, ना के बराबर पावर लेता है, तो बैकअप जो है वो आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा छोटी से छोटी बैटरी के भी ऊपर भी। इसमें नेटवर्किंग रिलेटेड projects, नेटवर्क के ऊपर जो चलने वाले projects रहेगा वो भी आप आसानी से इसमें बिल्ड कर सकते हो, क्योंकि उसमें वाईफाई चिप जो है वो इनबिल्ट है। तो ये दोनों के एप्लीकेशंस की बात हुई। मेरे हिसाब से अभी ये दोनों के बीच में एक बार कंपैरिजन करूँ तो आपके लिए कौन सा सही रहेगा, अगर मैं उसका डायरेक्ट बता दूँ आपको उसके बारे में, तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप NodeMCU को पहले प्रेफर करो, क्योंकि मैंने जैसे बताया कि आगे जो ज़माना है वो आईओटी का है। NodeMCU के अंदर इनबिल्ट वाईफाई है, बहुत ही करंट कम लेता है, फास्ट है, रैम यानी कि फ्लैश फ्लैश मेमोरी ज़्यादा है, उसकी स्पीड ज़्यादा है, क्लॉक स्पीड जिससे आपने बताया। तो इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि भाई आप NodeMCU पे जाइए ना, ESP8266 जो है माइक्रो कंट्रोलर उसका प्रयोग कीजिए। हाँ, हालांकि आर्डिनो भी बहुत बढ़िया है, जो लोग नए हैं इस फील्ड में, रोबोटिक्स के फील्ड में या ऑटोमेशन की फील्ड में नया आने की कोशिश कर रहे हैं, तो आर्डिनो से ही शुरुआत कीजिए, उसके बाद NodeMCU में जाइए, ये आपके लिए सही ऑप्शन है। यानी अगर सीखना है, आईओटी पे जाना है तो वाया आर्डिनो पहले सीखो और उसके बाद में NodeMCU सीखोगे तो ज़्यादा बेहतर तरीके से NodeMCU का आप जान पाओगे, उसका इस्तेमाल कर पाओगे। ओके, तो मेरे हिसाब से दोनों ही सही है अपनी अपनी जगह पे, लेकिन मैं ज़्यादा प्रेफर करूँगा अगर मैं आईओटी का काम करता हूँ तो ESP NodeMCU को, यार छोटा मोटा मुझे project देना है, छोटा मोटा जैसे कि सेंसर वेंसर एक दो चीज़ों के बनाना है, तो मैं आर्डिनो का ज़्यादा प्रेफर करूँगा। ये मेरी चॉइस है, आपकी चॉइस अलग भी हो सकती है। तो दोस्तों ये तो मैंने कंपैरिजन बताया NodeMCU और आईओटी के और आर्डिनो के रिलेटेड। अगर आपको online courses के बारे में कोई भी जानकारी चाहिए तो मेरा व्हाट्सअप नंबर है, जिस पे केवल मुझे हाई का मैसेज डाल दीजिए, तो मैं सारी जानकारी आपको व्हाट्सअप के माध्यम से भिजवा दूंगा। और दोस्तों हम लोग ने जैसे बताया कि Arduino, Raspberry Pi, NodeMCU वैसे कई सारे अनगिनत कोर्सेज चालू कर दिए, तो आप व्हाट्सएप के माध्यम से मुझे इसके बारे में भी पूछ सकते हो। I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया रहेगा। दोस्तों ने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन दबा के बेल का आइकॉन दबा दीजिए, मेरे जो भी नए वीडियोस आएगा उसको नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। साथ ही साथ इस वीडियो अगर पसंद आता है तो लाइक और शेयर करना ना भूलिए वीडियो को, और कमेंट में जरूर लिखिए कि वीडियो आपको कैसा लगा, सो that हमें इंस्पिरेशन मिलेगा नए नए और अच्छे अच्छे वीडियोस बनाने के लिए। चलिए इस वीडियो में इतना ही, thanks for listening.